अस्सलामुअलैकुम friends, welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम दो बहुत ही इम्पोर्टेंट लेकिन कंफ्यूजिंग टर्म्स को अंडरस्टैंड करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं cataphoric reference के बारे में। स्टूडेंट्स, कैटा का मतलब होता है फॉरवर्ड, क्योंकि cataphoric reference में हम किसी ऐसी चीज़ को रेफ़र करते हैं जिसको अंडरस्टैंड करने के लिए आपको टेक्स्ट में आगे जाकर देखना पड़ेगा। So it can be defined as when a word or phrase refers to something mentioned later in the discourse is called cataphoric reference. जब किसी वर्ड या फ्रेज को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको टेक्स्ट में आगे जाना पड़े या रीड करना पड़े ताकि आपको उस वर्ड या फ्रेज की समझ आ जाए, तो इसको हम कहते हैं cataphoric reference. Cataphoric reference को हम यूँ भी डिफाइन कर सकते हैं, when a word or phrase in a text refers to another word or phrase in the text and you need to look forward to understand it is known as cataphoric reference. Example के ज़रिए cataphoric reference को अंडरस्टैंड करते हैं। लेट सपोज एक स्पीकर कहता है, as she entered an building Sara fell over. अगर इस एग्जाम्पल से अगर हम ये दूसरा पार्ट हटा दें तो हमारे पास बचता है as she entered an building, यानी दूसरे पार्ट के बिना ये फर्स्ट पार्ट अधूरा है और कोई भी मीनिंग कन्वे नहीं कर रहा, कोई भी सेंस नहीं दे रहा। तो इस एग्जाम्पल को अंडरस्टैंड करने के लिए ज़रूरी है कि हम ये दूसरा पार्ट लगाएं, that is Sara fell over, ताकि हम इस सेंटेंस को फुली अंडरस्टैंड कर सकें। तो इस एग्जाम्पल में she cataphoric reference है जो कि सारा को रेफ़र कर रहा है और मीनिंग को कंप्लीट कर रहा है। इसी तरह अगर हम दूसरे एग्जाम्पल में देख लें, when he arrived Ali noticed that the door was open. इस एग्जाम्पल से अगर हम ये दूसरा पार्ट हटा दें तो हमारे पास बचता है when he arrived. तो यहाँ पर क्या मतलब है इसका, कोई भी सेंस कन्वे नहीं कर रहा। तो इसको अंडरस्टैंड करने के लिए ज़रूरी है कि हम ये दूसरा पार्ट लगाएं, that is Ali noticed that the door was open. तो फर्स्ट पार्ट को अंडरस्टैंड करने के लिए स्पीकर को आगे जाना पड़ा ताकि वो इस सेंटेंस को कम्प्लीटली अंडरस्टैंड कर सके और फुल मीनिंग को अंडरस्टैंड कर सके। तो ऐसे सेंटेंसेस या ऐसे लिटरेरी टर्म्स को हम कहते हैं cataphoric reference.
बात करते हैं anaphoric reference की। Anaphoric reference is exactly the opposite of cataphoric reference. It can be defined as when a word or phrase in a text refers back to another word in a text for its meaning is called anaphoric reference. जब किसी वर्ड या फ्रेज को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको टेक्स्ट में पीछे जाना पड़े या रीड करना पड़े ताकि आप टेक्स्ट को फुली अंडरस्टैंड कर सके, तो ऐसे टर्म्स को हम कहते हैं anaphoric reference. एग्जाम्पल के ज़रिए anaphoric reference को अंडरस्टैंड करते हैं। लेट सपोज एक स्पीकर कहता है, Ali took a group photo, later that day he posted it online. तो यहाँ पर ये दूसरा part, that is he posted it online, इस सेंटेंस का दूसरा part he posted it online ये इनकम्प्लीट है और कोई भी मीनिंग नहीं दे रहा। रीडर को इसकी कोई भी समझ नहीं आ रही, तो इसलिए ज़रूरी है कि रीडर टेक्स्ट में पीछे जाए, that is Ali took a group photo. तो यहाँ पर ये ही अली को रिफ़र कर रहा है और इसके बाद जाकर इस सेंटेंस की मीनिंग कंप्लीट होती है। तो जब किसी वर्ड या फ्रेज को अंडरस्टैंड करने के लिए आपको टेक्स्ट में पीछे जाना पड़े तो ऐसे रेफरेंसेस को हम कहते हैं anaphoric reference. So this was all about today's lecture. I hope this video is helpful for you and thank you for watching this video.